What's up YouTube, welcome to the video. So आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं A S P dot net web forms की। तो आ, पहले मैंने ये सोचा था कि आ, एक ही वीडियो में पूरे वेब फॉर्म को कवर कर दिया जाए, लेकिन बाद में आ, मैंने डिसाइड किया कि मैं इसे छः चैप्टर्स में कवर करूँगा। तो आ, हमारा पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन एंड Basics. तो शुरू करते हैं। तो पहले थोड़ा हिस्ट्री पे बात कर लेते हैं। तो A S P dot net जो था, इसके आने से पहले एक लैंग्वेज हुआ करती थी ए एस पी। तो ए एस पी का मतलब एक्टिव server pages, और ये एक डेवलपमेंट फ्रेमवर्क था जो कि माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया था, जिसमें माइक्रोसॉफ्ट की पहली server side scripting language use हुई थी जिसे ए एस पी कहते हैं। और ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज माइक्रोसॉफ्ट ने पी एच पी से कम्पीट करने के लिए बनाई थी। तो माइक्रोसॉफ्ट ने ये सोचा कि हमारी अपनी एक प्रोग्राम अपनी एक सर्वर साइड लैंग्वेज होनी चाहिए, तो उन्होंने ए एस पी को बनाया। उसके बाद ऐसा हुआ कि A S P dot net release हुई, जो कि माइक्रोसॉफ्ट की एक पूरी डॉट नेट की टेक्नोलॉजी है, यानी डॉट नेट की एक फैमिली है जिसमें बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं। तो ए एस पी को भी उसका पार्ट बना दिया गया। तो ये ए एस पी के सक्सेसर के तौर पे यूज़ हुई, यानी ए एस पी सक्सेसफुल रही तो उसको आगे अपग्रेड कर दिया गया और बना दिया गया A S P dot net. तो अब जो ए एस पी है वो इस्तेमाल नहीं होती और उसकी जगह यूज़ होती है A S P dot net. अब मैं थोड़ा इस पर भी बात करना चाहूँगा कि H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट को इस्तेमाल करने में और A S P dot net को इस्तेमाल करने में क्या डिफरेंस है। बेसिकली हम A S P dot net में भी H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन डिफरेंस ये होगा कि A S P dot net के थ्रू ही हम मैनेज कर रहे होंगे इन H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट को। तो फ़र्क ये होता है कि जब आप H T M L, C S S के पेजेस को डायरेक्टली चला रहे होते हो तो आप सिर्फ H T M L pages को लोड कर रहे होते हो और हर पेज अपने ओन पे काम कर रहा होता है, यानी कोई चीज़ कनेक्टेड नहीं होती, कोई चीज़ किसी सिस्टम के तहत नहीं चल रही होती, हर चीज़ अपने ओन पर चल रही होती है, यानी हर पेज अपने ओन पर चल रहा होता है। जबकि अगर आप कोई फ्रेमवर्क यूज़ करते हो जैसे A S P dot net, तो उसमें फ़र्क ये आ जाता है कि एक तो आपकी चीज़ मैनेज हो जाती है, अंडर अ प्रोजेक्ट आ जाती हैं। जब वो अंडर अ प्रोजेक्ट आ जाती हैं तो हर चीज़ आपस में कनेक्टेड होती है और एक सिस्टम के तहत चल रही होती है। तो इसी को हम कह देते हैं वेब एप्लीकेशन।
अब वेबसाइट में बाकायदा किसी सर्वर का आ, सर्वर इंक्लूडेड नहीं होता, लेकिन A S P dot net को जब हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारे पास एक सर्वर होता है। उस सर्वर का क्या क्या काम होता है कि ब्राउज़र जो होता है ना वो रिक्वेस्ट करता है सर्वर से। यानी आ, ये रिक्वेस्ट इस तरीके की हो सकती है कि अगर वह किसी वेबसाइट को चलाया जाए तो जाहिर सी बात है सबसे पहले उसका होम पेज आता है या उसका इंडेक्स पेज शो होता है। तो ब्राउज़र रिक्वेस्ट करेगा कि इस वेबसाइट का होम पेज दिखा दो, तो वेब सर्वर जो है उसे रिस्पॉन्स में वो होम पेज भेज देगा, फिर ब्राउज़र उसको डिस्प्ले कर देगा। तो ये होती है एक रिक्वेस्ट। अब इस रिक्वेस्ट ये रिक्वेस्ट मल्टीपल टाइप्स की हो सकती है। ये रिक्वेस्ट ऐसी भी हो सकती है कि ब्राउज़र जो है वो रिक्वेस्ट कर रहा है कि कॉन्टैक्ट का पेज शो कर दो। अब वेब सर्वर ने रिस्पॉन्स में कॉन्टैक्ट का पेज ब्राउज़र को शो कर दिया। अब कॉन्टैक्ट में first name, last name, age और ये सब चीज़ें मौजूद हैं। तो जब सारी चीज़ें लिखने के बाद मैं ब्राउज़र में सबमिट का बटन दबाऊंगा तो दोबारा जाएगी वेब सर्वर के पास रिक्वेस्ट, जो कि कहलाती है पोस्ट रिक्वेस्ट। तो जब ये फर्स्ट नेम, लास्ट नेम वगैरह इस सर्वर के पास आएगा तो इसका काम होगा कि उसे डेटाबेस में डाल दे। तो वेब सर्वर ये डिसाइड करेगा कि क्या ये इंफॉर्मेशन सही है, क्या इस इंफॉर्मेशन को डेटाबेस में डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए। वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि हमने क्या लॉजिक रखी हुई होगी। तो A S P dot net जो होती है ना, बेसिकली वो वेब सर्वर को संभालने के लिए सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होती है। यानी एक तो आपके ब्राउज़र पे जावास्क्रिप्ट चल रही होती है, इसे कहते हैं client side client side scripting language. यानी वो जावास्क्रिप्ट जो वर्क कर रही होती है वो ब्राउज़र पे वर्क कर रही होती है, यानी क्लाइंट जो चला रहा होगा ना वहाँ वर्क कर रही होगी। जबकि आपकी A S P dot net जो होगी ना वो आपके सर्वर पे काम कर रही होगी, यानी वो चीज़ वो कोड को क्लाइंट एक्सेस नहीं कर सकता। क्लाइंट क्या करता है, अपने ब्राउज़र के थ्रू किसी लिंक पर क्लिक करके या कुछ भी करके रिक्वेस्ट भेजता है सर्वर को। फिर वेब सर्वर जिसमें A S P dot net चल रही होती है वो आगे डिसाइड करती है कि ब्राउज़र को कैसे जवाब देना है। अगर फ़र्ज़ करें इस ब्राउज़र ने कोई ऐसा पेज रिक्वेस्ट किया है जिसे सिर्फ एडमिन एक्सेस कर सकता है, तो ये वेब सर्वर इस चीज़ को देखेगा कि जो रिक्वेस्ट आई है वो किसकी तरफ से आई है, क्या वो बंदा एडमिन है या वो बंदा एक आम यूज़र है। अगर वो बंदा एडमिन है तो ये रिस्पॉन्स में उसे वो पेज दिखा देगा, लेकिन अगर ये बंदा यूज़र ये बंदा एडमिन नहीं है तो वो रिस्पॉन्स में उसे फोर ज़ीरो फोर का एरर दिखा देगा कि आप उस पेज को एक्सेस ही नहीं कर सकते या ऐसा कोई पेज एग्जिस्ट ही नहीं करता, ये कह देगा।
अब A S P dot net जो है वो ओपन सोर्स है और server side web application framework है। इस पर तो हम बात कर ही चुके हैं। तो A S P dot net को अगर आपको इस्तेमाल करना है तो ये बिल्कुल फ्री होती है, विजुअल स्टूडियो भी फ्री होता है और आ, इसके लिए आपको कुछ बाय नहीं करना पड़ता, तो ये एब्सोल्युटली फ्री है। ये अलाउ करता है डेवलपर को कि वो वेब एप्लीकेशन भी बना सकते हैं, वेब सर्विसेज भी बना सकते हैं और डायनेमिक कंटेंट ड्रिवन वेबसाइट बना सकते हैं, यानी डायनेमिक वेबसाइट्स बना सकते हैं। तो A S P dot net को क्यों इस्तेमाल किया जाए? पहली बात तो ये है कि आपके पास जावास्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, लेकिन A S P dot net इस्तेमाल करने से आपके पास डॉट नेट की सपोर्ट भी आ जाती है, यानी इसमें जितने फीचर्स हैं, जो इसकी कैपेबिलिटीज़ हैं, वो भी आपके पास आ जाती हैं, उन्हें भी आप यूज़ कर सकते हो। दूसरा, आपके पास एक पावरफुल I D E आ जाता है जो कि विजुअल स्टूडियो है, जो कि आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है कोडिंग में और आपके प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और प्रोजेक्ट डीबगिंग में। हाई स्पीड और वास्ट लैंग्वेज सपोर्ट है। A S P dot net की जो एप्लीकेशंस होती हैं उनको ये कहा जाता है कि उससे इंटरप्राइज लेवल की वेब एप्लीकेशंस बनती हैं, यानी अगर आपको ऐसी वेब एप्लीकेशन बनानी है जिसमें आप सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, जिसमें आप क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, आपको एक सॉलिड वेब एप्लीकेशन चाहिए, तो A S P dot net आपकी फर्स्ट चॉइस हो सकती है। तो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अगर आ, कोई वेब एप्लीकेशन बनाई जाती है तो A S P dot net उन्हें बनाने के लिए फर्स्ट प्रायोरिटीज़ में शामिल होता है। तो A S P dot net के अब डिफरेंट वर्जन्स आ चुके हैं। ओरिजिनली जो ए एस पी होती थी ना, वो होती थी webforms, यानी इन्हीं को कहा जाता था एक्टिव server pages. लेकिन अब बहुत सारे और डिफरेंट वर्जन्स आ गए हैं ए एस पी के, जिनमें से पॉपुलर है A S P dot net M V C और A S P dot net core. तो हम जो पढ़ने जा रहे हैं इस सीरीज़ में वो A S P dot net web forms है। तो अब प्रैक्टिकली देखते हैं कि A S P dot net web forms किस तरीके से काम करते हैं। तो एक नया प्रोजेक्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर मेरे पास ये शो हो रहा है A S P dot net web application dot net framework. तो इस पर मुझे क्लिक करना है। नाम मैं चेंज कर सकता हूँ। ये टेम्पलेट होती है, यानी आप खाली एम्प्टी प्रोजेक्ट बनाकर उसमें खुद से चीज़ें ऐड करना चाहते हैं या फिर आप किसी टेम्पलेट को यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं टेम्पलेट को यूज़ करूँगा और क्रिएट कर दूँगा।
तो ये हमारा webforms का प्रोजेक्ट बन गया है जिसमें हमारे पास ये मल्टीपल फोल्डर्स हैं। तो इस ऐप डेटा में हम डेटाबेस की फाइल्स रखते हैं। अगर हमने कोई डेटाबेस बनाया होता है फाइल की सूरत में तो उसे हम यहाँ रखते हैं। इस ऐप स्टार्ट की बात ज़रा बाद में करेंगे, पहले बात कर लेते हैं कंटेंट फोल्डर की। तो यहाँ पर हमारे पास सारी सी एस एस वाली फाइल्स होती हैं। तो एक site dot C S S होती है, ये वो सी एस एस होती है जो कि तमाम वेब पेजेस जो भी ऐड हुए हुए हैं ये सब पर चलती है। तो ये इस तरीके की सी एस एस होती है और बाकी बूटस्ट्रैप्स की सी एस एस फाइल्स पहले से इंक्लूडेड होती हैं। तो इस प्रोजेक्ट में आ, हमें बूटस्ट्रैप की लिंक्स ऐड नहीं करनी पड़ती, बल्कि इसमें बूटस्ट्रैप वर्जन थ्री पहले से एडेड होता है जिसे हम अपग्रेड भी कर सकते हैं। तो थोड़ी देर में उस उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। पहले आ, और चीज़ों को देख लेते हैं। फॉन्ट्स में फॉन्ट्स होते हैं, जबकि स्क्रिप्ट में तमाम इस वो स्क्रिप्ट फाइल होती हैं जो कि webforms को ज़रूरी होती हैं चलने के लिए, और साथ ही साथ ये जे क्यूरी वगैरह की स्क्रिप्ट्स भी इसमें इंक्लूडेड होती हैं। जो हमने webforms का टेम्पलेट सेलेक्ट किया था उसकी वजह से हमारे पास ये डिफ़ॉल्ट, कॉन्टैक्ट और ये अबाउट का पेज आ रहा है। अब अब हमारे पास एक चीज़ होती है साइट डॉट मास्टर। तो ये साइट डॉट मास्टर क्या होता है, पहले मैं एक मिसाल के ज़रिए इसको समझाऊंगा कि कि फ़र्ज़ करें आप एक बर्गर की शॉप पर जाते हैं तो होता ये है कि आपके पास आप कोई भी बर्गर ऑर्डर करें उसके बीच का जो कंटेंट होता है ना, बीच का जो मवाद होता है वो चेंज होता है, जबकि जो ऊपर की पैटीज़ होती हैं या इन्हें बन कह लें तो ये हमेशा सेम होते हैं। तो साइट डॉट मास्टर में वो चीज़ें होती हैं जो हमेशा सेम रहती हैं, यानी सेम आपकी वेबसाइट में क्या रहता है, आपका हेडर, नेव बार और फुटर टाइप की चीज़ें। तो वो चीज़ें जो तमाम वेब पेजेस में सेम रहती हैं, जैसे नेव बार आमतौर पे चेंज नहीं होता, नेव बार सेम रहता है हर पेज में, तो वो चीज़ें आपकी आ जाती हैं मास्टर पेज में। यानी ये जो आपके बन होते हैं ये आपका मास्टर पेज है जिसमें आपका हेडर आ जाता है, नेव बार आ जाता है और फुटर आ जाता है। और बीच का जो कंटेंट है, ये जो बीच का कंटेंट है ये आपका हो गया बाकी के पेजेस। यानी अगर आप होम का पेज चला रहे हैं, कॉन्टैक्ट का चला रहे हैं, प्रोडक्ट्स का चला रहे हैं, तो ये जो बीच का कंटेंट है ये वो हो गया।
तो साइट डॉट मास्टर को अगर मैं चलाऊं तो यहाँ पर आपको दिखेगा जैसे एच टी एम एल में हेडर होता है जिसमें सारे इंफॉर्मेशन टैग और लिंक्स वगैरह होती हैं। उसके बाद आपको मिलेगा एक सेक्शन जहाँ पर A S P script manager ने सारी स्क्रिप्ट्स को डिफाइन किया हुआ है। तो अगर इसको हटा दिया जाए तो उसके बाद हमारे पास नेव बार आता है। तो ये नेव बार भी बूटस्ट्रैप से बना हुआ है। उसके बाद एक ये सेक्शन है और उसके बाद हमारे पास ये फुटर आ गया है। तो बीच में जो बचा वो बीच में पेज का कंटेंट बचा जो कि इस कंटेंट प्लेस होल्डर में आता है। अब वो कहाँ से आता है वो हमें पता चलेगा जब हम ये पेजेस खोलेंगे। फिलहाल हमें इतना पता है कि मास्टर पेज के पास हेडर और फुटर है और बीच का कंटेंट वो बाकी पेजेस से उठाएगा। तो डिफ़ॉल्ट में अगर मैं देखूं तो डिफ़ॉल्ट में हमारे पास वो बीच का कंटेंट होता है जो कि मास्टर पेज को चाहिए एक कंप्लीट पेज बनाने के लिए। तो इसीलिए इस ये आईडी और ये आईडी सेम होती है, यानी इसमें मेन कंटेंट लिखा हुआ है, इस पेज में भी कंटेंट प्लेस होल्डर में मेन कंटेंट लिखा हुआ है। तो इस तरीके से ये सारा कोड उठा के जब मैं डिफ़ॉल्ट का पेज चलाऊंगा ना तो ये सारा कोड उठाकर साइट डॉट मास्टर के नेव बार और फुटर के साथ मिलेगा और एक कंप्लीट वेब पेज मुझे शो हो जाएगा। तो इस तरीके से वर्क करता है ए एस पी में आ, साइट डॉट मास्टर और पेजेस मिलके। इसके अलावा साइट मोबाइल मास्टर भी होता है, लेकिन आमतौर पे आ, हम इतना पंगा लेते नहीं है कि हम आ, मोबाइल मास्टर में एक अलग से वेबसाइट बना रहे हैं, उसका पूरा लुक बना रहे हैं, हम ऐसा कुछ करते नहीं हैं। हम क्या करते हैं, हम इसको डिलीट कर देते हैं, यानी बेसिकली हम इस फंक्शनैलिटी को यूज़ करते नहीं हैं और हम इस व्यू स्विचर को भी डिलीट कर देते हैं। ये उसी मोबाइल और साइट डॉट मास्टर को स्विच करने के लिए होता है। तो इनको डिलीट इसलिए कर देते हैं क्योंकि हमारे पास बूटस्ट्रैप इतनी रिस्पॉन्सिव होती है कि वो आ, मोबाइल फ़ोन्स को और बाकी डिवाइसेस को संभाल लेती है। तो हम अलग से एक साइट डॉट मास्टर को मैनेज नहीं करेंगे, हमारे पास सिर्फ एक जो साइट डॉट मास्टर है वही काफ़ी है, तो हम मोबाइल वाले के लिए अलग मैनेज नहीं करते। अगर हमें आ, वेब पेजेस को ऐड करना हो तो हमारे पास दो चॉइसेस होती हैं। दो वेब पेज मैं यहाँ बनाकर दिखाऊंगा। तो एक वेब पेज मैं बनाऊंगा न्यू आइटम करके वेब फॉर्म, यानी ये ऐसा वेब पेज है जिसमें कोई मास्टर पेज नहीं होता, यानी ये एक normal H T M L page की तरह होता है। अगर मैं इसको ऐड कर दूं विदाउट मास्टर के नाम से बना दूं मैं इसको, तो इसमें देखेंगे एच टी एम एल और बॉडी, नाम से तो खैर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैंने क्योंकि इसे विदाउट मास्टर पेज वाला बनाया है इस वजह से इसमें H T M L, head, body वगैरह सब कुछ है। यानी क्या होगा, इसका मास्टर साइट डॉट मास्टर से कोई ताल्लुक नहीं होगा, इसके पास हेडर, फुटर वो सारी चीज़ें अपनी होंगी। इसके अलावा हम ऐसा वेब पेज बना सकते हैं जो कि मास्टर पेज से कनेक्टेड हो। तो इसमें हम लिख देते हैं इसको विथ मास्टर। नाम तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन अभी याद रखने के लिए विथ मास्टर। तो अब ये पूछ रहा है कौन सा मास्टर पेज आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि मल्टीपल master pages भी आप बना सकते हो। तो मुझे ये वाला ही चाहिए क्योंकि मेरे पास अभी एक ही है। अब बाद में ही मास्टर पेज चेंज कर सकते हो यहाँ से। ये जो आपका पहला पेज डायरेक्टिव है जिसमें सारी इंफॉर्मेशन जाती है, यहाँ से आप ये मास्टर पेज चेंज कर सकते हो। जैसे कि अगर मुझे ऐसा कुछ करना हो तो मैं एक नया मास्टर पेज भी इसमें बना सकता हूँ। तो इस तरीके से मैं एक नया मास्टर पेज बना सकता हूँ। इसमें ये फॉर्मेट चेंज नहीं करना होता जो इसके आगे डॉट मास्टर लिखा हुआ है, बल्कि मैं साइट टू डॉट मास्टर इस तरीके का कोई नाम इसे दे सकता हूँ। और इस पेज में चेंज करने के लिए मुझे सिर्फ यहाँ पर इसका नाम साइट टू डॉट मास्टर ऐसे करना पड़ेगा कि जो मैंने नया मास्टर बनाया है इसमें कंटेंट प्लेस होल्डर वन के नाम से है आईडी। तो अब मेरा जो भी पेज उससे कनेक्टेड होगा विथ मास्टर, ये नए वाले साइट डॉट मास्टर से कनेक्टेड है। तो यहाँ मुझे लिखना होगा कंटेंट प्लेस होल्डर वन। अगर मुझे लिंक्स ऐड करनी है तो साइट डॉट मास्टर में मैं लिंक्स भी ऐड कर सकता हूँ। स्नैप बार को खोलूँगा और यहाँ पर मैं लिंक ऐड कर दूँगा। इस लिंक में एक ख़ास बात यह है कि इसमें लगा हुआ है runat server. ये runat server इस वजह से लगा हुआ है ताकि हम इस इस चीज़ को यूज़ कर सकें। ये कहलाता है रूट, इसे रूट कहा जाता है। तो ये रूट करता क्या है कि ये आपको रूट डायरेक्टरी पर ले आता है, यानी ये आपको इस रूट पर ले आता है। उसके बाद आप बाकी एड्रेस लिख सकते हो। यानी आप रूट पर आ गए, यानी आप प्रोजेक्ट पर आ गए। अब क्योंकि ये डिफ़ॉल्ट और कॉन्टैक्ट अबाउट और ये बाकी के पेजेस बाहर पड़े हुए हैं तो हमें सिर्फ इनका नाम लिखना पड़ रहा है। अगर ये किसी फोल्डर के अंदर होते जैसे कंटेंट के अंदर, तो हमें लिखना पड़ता रूट स्लैश कंटेंट और उसके बाद ये कॉन्टैक्ट। तो ये रूट का साइन बहुत ज़रूरी होता है और इसके लिए रन लिंक को runat server लाजमी होना चाहिए। तो ये इसलिए काम आता है ताकि डायरेक्टरी में कोई गड़बड़ नहीं हो, हमेशा वो रूट पे आने के बाद ही किसी फोल्डर में जाए या किसी डायरेक्टरी को एक्सेस करे। तो मुझे ये भी चेंज करने होंगे कि इस इसको मास्टर लिखूं और इसमें सिर्फ विदाउट लिख देते हैं। तो अगर मैं विथ मास्टर पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर एक खाली वेबसाइट शो हो रही है, क्योंकि अभी मास्टर में भी कुछ नहीं है और मैंने वेबसाइट में भी कुछ नहीं डाला। अगर विदाउट में क्लिक करूँगा तो यहाँ पर भी खाली शो हो रहा है क्योंकि वो भी एक खाली पेज था, बट ये दोनों लिंक सब कनेक्टेड हैं। और अगर मैं अबाउट या कॉन्टैक्ट पर क्लिक करूँ तो ये गौर करने वाली बात है कि मेरा फुटर और मेरा नैव बार हमेशा सेम रहता है। तो ये चीज़ होती है मास्टर पेज से। एक और चीज़ मैं जल्दी से ये दिखाना चाहूँगा कि आम तौर पे मैं ये इस चीज़ को फॉलो करता हूँ कि मैं एक न्यू फोल्डर बनाता हूँ webforms के नाम से, और ये जो सारे webforms हैं इनको मैं डाल देता हूँ webforms में। तो अब इससे होता यह है कि अगर अभी मैं अपनी एप्लीकेशन को चलाऊंगा तो वो देगी एक एरर, क्योंकि जो default page बाहर होता है वो उसे मिलेगा नहीं। तो इस चीज़ को चेंज करने के लिए कि मैं अब आ, उसे एक नया एड्रेस देना चाहता हूँ, मेरा जो डिफ़ॉल्ट या मेरा जो भी पेज है वो इस webforms के फोल्डर में है, तो उसके लिए मुझे वेब डॉट कॉन्फ़िग में जाना पड़ता है। यहाँ इस कॉन्फ़िगरेशन के अंदर ये सिस्टम डॉट वेब सर्वर इस कोड को डालना पड़ता है। इसको एग्जैक्टली सेम होना चाहिए, यानी ये डी डॉक्यूमेंट का आप डी भी आगे पीछे नहीं कर सकते। यहाँ पर आपको देना होता है एड्रेस, यानी आप यहाँ पर लिख सकते हो स्लैश और हम अबाउट पेज को अपना default page बना देते हैं। डिफ़ॉल्ट को भी बना सकते हैं, लेकिन इससे हम ये भी सीख लेंगे कि कैसे किसी दूसरे पेज को default page अपना बनाया जाता है। तो ये अबाउट का पेज हमारे पास चल गया है।
अब ये बात आ जाती है कि आप अपनी सी एस एस और जावास्क्रिप्ट को कहाँ बनाओ और इन वेब पेजेस में कैसे यूज़ करो। जैसे ये डिफ़ॉल्ट का वेब पेज है तो इसमें आपको अगर अपनी सी एस एस या अपनी जावास्क्रिप्ट लगानी हो तो वो कैसे किया जाए। तो इसका सिंपल जवाब ये है कि आप जैसे कि एक H T M L page में सी एस एस और जावास्क्रिप्ट यूज़ करते हो वैसे यूज़ यहाँ पर भी कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पर स्टाइल का टैग बना सकते हो। स्टाइल लिख के मैंने टैब दबाया है जिससे इसने टैग खुद ही बना दिया है। तो यहाँ पर आप अपना स्टाइल कर सकते हो जो भी आपको करना हो। तो इस तरीके की चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो। और आ, इस पेज को चलाने का एक और तरीका ये होता है कि आप राइट क्लिक करके इसे व्यू इन ब्राउज़र कर लो। इस इसे ऐसे चलाने में फ़र्क ये होता है कि अब जो ये है ना, ये डीबगिंग मोड में नहीं चल रहा है। तो कुछ इसके डीबगिंग फीचर्स होते हैं जिन्हें आप यूज़ नहीं कर सकते। अदरवाइज़ ये व्यू इन ब्राउज़र बाज़ दफ़ा ज़्यादा फास्ट होता है आई I S express option से। तो इसके अलावा जो हम लिंक करते हैं सी एस एस को वो भी हम कर सकते हैं। तो उसके लिए भी मैं क्या करता हूँ, मैं एक अलग से फोल्डर बनाता हूँ सी एस एस का भी और जावास्क्रिप्ट का भी। तो आ, एक फोल्डर बना दिया, तो स्टाइल शीट हमारे पास ये आ गई है। नाम दे देते हैं इसको डिफ़ॉल्ट। तो इसमें default page की सी एस एस आएगी। अब इसको लिंक करने का बहुत ही आसान तरीका होता है कि सी एस एस को उठाया जाए और पूरा का पूरा लाकर यहाँ छोड़ दिया जाए, तो ये लिंक खुद ही बना देता है। अब इसको रिफ़्रेश किया जा सकता है और उस लिंक की वजह से इसने पीछे के बॉडी को ग्रे कर दिया। और ये जो लिंक है ये सिर्फ इस इसी default page में चलेगी। अगर हम ये चाहते हैं कि ये लिंक आ, कोई हमने ऐसी लिंक बनाई है जो कि हर पेज में चलनी चाहिए, यानी ऐसी सी एस एस जो हर पेज पर चलनी चाहिए, तो उसे हम content dot C S S ये site dot C S S इसमें लिखते हैं और ये लिंक हुई हुई होती है हमारे master pages में, इसी वजह से ये तमाम पेजेस में चल रही होती है।
जावास्क्रिप्ट को करने का भी सेम तरीका है। हम यहाँ पर एक स्क्रिप्ट बना सकते हैं, जावास्क्रिप्ट फाइल, इसको नाम दे सकते हैं डिफ़ॉल्ट। क्योंकि मैंने default page के लिए बनाई है इसलिए इसका नाम भी मैंने डिफ़ॉल्ट रख दिया, ऐसे याद रखना आसान होता है। ये इसका इंटेलिजेंस थोड़ा काम नहीं कर रहा है, बाज़ दफ़ा ऐसा हो जाता है, आ, फाइल्स को बंद करके खोलने से सही हो जाता है, या बाज़ दफ़ा थोड़े वक्त बाद, क्योंकि ये फाइल्स को लोड कर रहा है तो थोड़े वक्त बाद ये खुद ही इसके सजेशंस वगैरह दिखाने लग जाता है। खैर ये काम तो अभी करेगा। हम यहाँ पर इसको इंक्लूड कर सकते हैं फाइल के एंड में, तो उसका तरीका भी ये है कि इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ लाया जाए और ये एक स्क्रिप्ट का टैग बना देता है। तो अब अगर मैं रिफ़्रेश करूँगा, मुझे उसने अलर्ट शो नहीं किया है, सेव क्योंकि नहीं किया था मैंने। अब रिफ़्रेश करूँगा तो ये मुझे अलर्ट शो कर रहा है। तो इस तरीके से जावास्क्रिप्ट और सी एस एस को कनेक्ट किया जा सकता है और सारी फाइल्स जो है हमारी इन फोल्डर्स के ज़रिए मैनेज रहेंगी। एक और तरीका ये होता है, अगर ये लिंक हम खुद बना रहे हों तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस एच रेफ में कंट्रोल स्पेस दबा सकते हैं, तो ये हमें पिक यू आर एल का दे देता है और यहाँ से हम इस यू आई के तहत जा सकते हैं। इस सी एस एस में ये वाली फ़ाइल मुझे सेलेक्ट करनी है, ओके, तो ये लिंक खुद ही बना देता है। इन केस अगर इसको चेंज करना हो तो ऐसे भी किया जा सकता है। अब थोड़ा इस चीज़ को भी डिस्कस कर लेते हैं कि हमारे पास जो वेब फॉर्म होते हैं, जैसे डिफ़ॉल्ट का वेब फॉर्म है, इसके दो पार्ट्स होते हैं। अगर मैं इसको खोलूँ तो इसके दो पार्ट्स होते हैं। एक है ए एस पी एक्स, ये कहलाता है आपका मार्कअप, यानी ये जो एच टी एम एल लिखा हुआ है, और ये जो है ना डॉट सी एस, ये आपका कहलाता है कोड बिहाइंड, जिसमें आपका सी शार्प का कोड सारा लिखा होता है। आप किसी भी पेज पर राइट क्लिक करके ऐसे व्यू कोड भी कर सकते हो, जिससे ये कोड आ जाएगा, और इस पर राइट क्लिक करके व्यू मार्कअप भी कर सकते हो, जिससे वापस एच टी एम एल का कोड शो होने लगेगा। ये जो हमारे पास मार्कअप होता है, इसको हम डिज़ाइन भी कर सकते हैं, यानी हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि इसका ये जो यू आई है ये बहुत बेहतरीन है। हालांकि जो वेब फॉर्म्स को बनाया गया था वो विंडोज़ फॉर्म के विंडोज़ फॉर्म के को ही देखकर बनाया गया था, क्योंकि विंडोज़ फॉर्म माइक्रोसॉफ्ट का एक ह्यूज सक्सेस था, तो उसी को देखकर इस वेब फॉर्म को बनाया गया था। लेकिन इस वेब फॉर्म की जो यू आई है, यानी इसका जो डिज़ाइन करने का तरीका है, वो वेब फॉर्म जितना अच्छा नहीं है।
तो इसी वजह से मैं तो कभी भी इस डिज़ाइन पैटर्न में कंफर्टेबल नहीं होता, सिवाय उसके कि अगर आपको इसमें अगर कोई फॉर्म बनाना हो, जैसे कोई कॉन्टैक्ट अस में कोई फॉर्म होता है, कोई फिल करने वाली चीज़ होती है, तो वो बहुत अच्छी बन जाती है ड्रैग एंड ड्रॉप से। अदरवाइज इसमें पूरे वेब पेज को डिज़ाइन करना is not a good idea. तो इस डिज़ाइन से हम ज़रा दूर दूर ही रहते हैं और इसको कभी कभार इस्तेमाल करते हैं। बाकी हम जो सारा काम करते हैं वो इसी मार्कअप में करते हैं। तो हमारे पास ये विथ मास्टर पेज था, तो इसमें अपना कोड करते हैं। इससे ये बात समझ में आ जाएगी कि कोड बिहाइंड जो है और ये जो मार्कअप मार्कअप का पेज है, ये आपस में मिलके कैसे चलते हैं, ये कैसे वर्क करते हैं। तो ए एस पी में पहले इस बात को समझ लेते हैं कि इसमें अगर A S P web forms को समझना है ना, तो A S P web forms के कंट्रोल्स को समझना होता है, उससे पूरा वेब फॉर्म समझ में आ जाता है। इसके अंदर पाँच छः टाइप्स ऑफ कंट्रोल्स होते हैं, तो अगर उनको सीख लिया तो आपको वेब फॉर्म आ जाता है। तो पहली टाइप के जो कंट्रोल हैं वो तो सिंपल कहलाते हैं H T M L controls. तो अगर मैं इस तरीके से डिव बना रहा हूँ तो ये कहलाते हैं H T M L controls, यानी नॉर्मल जैसे मैं एच टी एम एल में काम करता हूँ वही सारे टैग्स मैं बना रहा हूँ। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं इस डिव में runat server कर दूँ, अगर सजेशन देखूँ तो ये सिर्फ सर्वर का सजेशन मुझे दे रहा है। तो runat server अगर मैंने लगा दिया, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि एक नॉर्मल जो डिव है इसको कहा जाएगा H T M L control, जबकि इस कंट्रोल को कहा जाएगा H T M L server control, क्योंकि इसमें runat server लगा हुआ है। runat server का मतलब ये होता है कि मैं इसमें सी शार्प की कैपेबिलिटीज़ को यूज़ कर सकता हूँ, यानी इस डिव में मैं सी शार्प को अप्लाई नहीं कर सकता, यानी कोड बिहाइंड से मैं कोई भी चीज़ इस डिव पर अप्लाई नहीं कर सकता। runat server का मतलब ये होता है कि आप सर्वर को ये इख्तियार दे रहे हो कि जो सी शार्प आप यूज़ करोगे, कोई भी चीज़ सी शार्प के थ्रू आप इस्तेमाल करोगे तो वो चीज़ आप इस डिव पर अप्लाई कर सकते हो। तो उसके लिए तो उसके लिए runat server लगा हुआ होना ज़रूरी होता है। अगर ये लगा हुआ हो तो उसको हम H T M L server control कह देते हैं। इसके अलावा भी एक कंट्रोल होते हैं जिसको हम, और भी बहुत से कंट्रोल होते हैं, लेकिन जो अगला कंट्रोल मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो है इस तरह के कंट्रोल्स जिन्हें हम कहते हैं A S P server controls. तो इसमें इस तरह का टेक्स्ट बॉक्स आ जाता है और भी मुख्तलिफ तरीके के ए एस पी के कंट्रोल्स आ जाते हैं। तो बेसिकली ये करता ये है कि ये टेक्स्ट बॉक्स जो है इसको तो ब्राउज़र नहीं समझता, ब्राउज़र समझता है सिंपल इनपुट को। तो ये ए एस पी के कंट्रोल्स वो कंट्रोल होते हैं जिन्हें हमारी आसानी के लिए बनाया है और इनकी अपनी अपनी कैपेबिलिटीज़ भी होती है, यानी इनकी अपनी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिन्हें हम यूज़ करके आसानी के साथ कोई भी यू आई बना सकते हैं। तो इसके अपने कुछ फ़ायदे होते हैं और इसका जो मेन फ़ायदा ये होता है कि ये ए एस पी का कंट्रोल है, तो अगर मुझे इस ये बात पहले से अंदाज़ा होता है कि इस कंट्रोल को मैं कोड बिहाइंड में यूज़ करूँगा, तो जिस कंट्रोल को मुझे कोड बिहाइंड में यूज़ करना होता है, मेरी कोशिश ये होती है कि मैं ए एस पी वाले कंट्रोल्स को यूज़ करूँ। जैसे कि अगर मुझे बटन बनाना है और मुझे पता है कि मैं कोड बिहाइंड में इस बटन को यूज़ करूँगा, तो मैं इनपुट वाले बटन की जगह मैं यूज़ कर लेता हूँ ए एस पी वाला बटन। इस और इस ये जो ग्रीन दे रहा है ये इस वजह से दे रहा है क्योंकि इसमें runat server नहीं लिखा हुआ। तो runat server एक और दफ़ा टैब दबाऊंगा तो ये पूरा सर्वर लिख देगा। तो अगर मुझे इसे बैक पर यूज़ करना होता है यानी कोड बिहाइंड में, तो मैं आ, कोशिश करता हूँ कि मेरे server controls हों। लेकिन फॉर एग्जांपल हमारे पास डिव के लिए कोई ए एस पी का कंट्रोल नहीं है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ये runat server इसी डिव में लिख दूंगा तो ये H T M L server control बन जाएगा। तो अब मैं इसको सी शार्प में बैक पर यूज़ कर सकता हूँ। इसमें और इन दोनों में ये फ़र्क होता है कि ये क्योंकि ए एस पी के अपने कंट्रोल्स हैं तो इनकी अपनी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जैसे कि एक आम इनपुट होता है उसमें वैल्यू लिखते हैं हम, इसमें हम वैल्यू नहीं लिखते बल्कि इसमें हम लिखते हैं उसकी जगह टेक्स्ट, जिसकी मीनिंग सेम होती है। यानी अगर मैं इसमें ऐसे लिख रहा हूँ तो ये जनरेट करेगा एक इनपुट को। जब हम ये कंपाइल बटन दबाएंगे तो वो इस A S P text box को कन्वर्ट कर देगा इस इनपुट में, जिसका टाइप होगा टेक्स्ट और जिसकी वैल्यू होगी ए बी सी। तो ये इस पूरी चीज़ को इसमें कन्वर्ट कर देगा ताकि ब्राउज़र उसे समझ सके, क्योंकि ब्राउज़र ए एस पी के कंट्रोल्स को नहीं समझ सकता।
तो ए एस पी के कंट्रोल्स बस हमारी हेल्प के लिए होते हैं, और क्योंकि इसे विंडोज़ फॉर्म के स्ट्रक्चर पर बनाया गया था तो इसीलिए विंडोज़ फॉर्म में भी टेक्स्ट बॉक्स होता था, तो इसमें भी टेक्स्ट बॉक्स है। तो बहुत सारे विंडोज़ फॉर्म वाले नाम आपको यहाँ पर नज़र आएंगे। एक और बात ये है कि आपके पास ये टूल बॉक्स भी है, इसमें मैं ये स्टैंडर्ड कर दूंगा तो यहाँ पर मुझे ए एस पी के कंट्रोल्स नज़र आ रहे हैं। तो मैं यहाँ से भी यहाँ से भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ, ऐसे मेरा टेक्स्ट बॉक्स ये बना देता है। तो इसमें भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ। यहाँ पर H T M L controls भी दिए होते हैं तो उनको भी मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ। अब इनको इस्तेमाल करके एक छोटा सा आ, कुछ बनाते हैं जिससे हमें पता चले कि हम किस तरीके से कोड बिहाइंड से काम लेते हैं। तो आ, इसमें मैं दो टेक्स्ट बॉक्सेस बनाऊंगा और ड्रैग एंड ड्रॉप से ही थोड़ा काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं दो किस्म के टेक्स्ट बॉक्स बनाऊंगा। पहले वाले का नाम होगा एफ नेम टी बॉक्स और दूसरे वाले का नाम होगा एल नेम टी बॉक्स। अब इसमें आप ये देख सकते हो कि आईडी जो है उसे कैपिटल रखा गया है। तो ये कन्वेंशन होता है कि आ, जो हमारे पास server controls होते हैं उसमें हम आईडी को कैपिटल रखते हैं। ये दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। अगर मुझे इनको कोड बिहाइंड में एक्सेस करना होता है तो इसमें runat server तो लिखा होना ज़रूरी है, साथ में ये भी ज़रूरी है कि इसकी कोई ना कोई आईडी भी डिफाइन हो, तभी मैं इसे सी शार्प के कोड बिहाइंड में यूज़ कर सकता हूँ। तो इसके अलावा जो है हम एक और चीज़ बना सकते हैं। यहाँ पर ऊपर भी एक बी आर का टैग लगा देते हैं और नीचे भी एक बी आर का टैग लगा देते हैं। इसके बाद मैं ए एस पी के ए एस पी के और कंट्रोल्स यूज़ कर सकता हूँ। तो मेरे पास एक होता है ड्रॉप डाउन लिस्ट। तो इस लिस्ट में अच्छा ए एस पी का एक और फ़ायदा ये होता है कि ये क्योंकि ए एस पी का अपना कंट्रोल्स है और अब मुझे नहीं पता कि इसको कैसे इस मतलब इस टैग के अंदर क्या चीज़ें आएंगी, मुझे ये चीज़ मालूम नहीं है। तो मैं ये एंगल ब्रैकेट खोलूँगा तो वो मुझे सिर्फ वो चीज़ें दिखाएगा जो इस ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर आ सकती हैं। तो इसमें से मैं ये A S P item list select कर सकता हूँ और इसमें मैं अपना आइटम लिख सकता हूँ। तो इसमें मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूँ, मेल या फिर फीमेल।
एक और चीज़ ये कि जैसे A S P text box है तो इसमें प्लेस होल्डर की प्रॉपर्टी नहीं होती, लेकिन मुझे पता है कि टेक्स्ट बॉक्स जो है उसे A S P input में कन्वर्ट करने वाला है, तो मैं फिर भी इसमें प्लेस होल्डर लगा सकता हूँ और इसमें मैं लिख सकता हूँ इंटर फर्स्ट नेम। तो ये इस तरीके से भी काम करता है, भले ही सजेशन नहीं दे रहा हो लेकिन ये काम कर जाता है। एक बटन बनाऊंगा जिसका टेक्स्ट में रखूंगा सबमिट this info. अब क्योंकि मुझे इसे सी शार्प का इवेंट देना है, सब बटन। अब मैं जब इसमें ऑन क्लिक बनाऊंगा, यहाँ पर इंटर दबाऊंगा तो वो प्रॉपर नेम से मेरा क्लिक इवेंट बना देगा। तो ये पेज लोड का इवेंट तो लाजमी होता है, इसके अलावा ये आ, बटन का इवेंट भी अब बन चुका है। अब इस बटन के इवेंट में मैं यही कर सकता हूँ कि एक क्लास होती है इसमें रिस्पॉन्स डॉट राइट, इसको यूज़ करते हुए मैं एक स्क्रिप्ट चला सकता हूँ जिसमें मैं अलर्ट शो करवा दूँगा। तो मैं इसमें लिख सकता हूँ स्क्रिप्ट। तो अब अगर मैं इसको चला कर देखूँ तो अब यहाँ पर कुछ भी फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखकर ये सबमिट किया जा सकता है। तो ये अलर्ट भी शो कर रहा है। इसमें एक चीज़ ये है गौर करने वाली, अगर मैं कोई नाम लिखता हूँ और सबमिट करता हूँ तो डेटा सबमिट होने के बाद नाम जो है वो गायब नहीं होता है, यानी नाम इरेज नहीं हो रहा है। तो अगर मैं ऐसा करना चाहता हूँ तो और इसको इसको मैं सी शार्प के कोड के ज़रिए करना चाहता हूँ तो मैं इस तरीके से कर सकता हूँ कि इससे मैं एक चीज़ भी समझाना चाह रहा हूँ, वो भी मैं आपको समझा दूँगा कि हम आएंगे इसके कोड बिहाइंड में और यहाँ पर हमारे पास ये पेज लोड का इवेंट है। ये हमेशा लोड होता है जब भी जब भी कोई पेज लोड हो या फिर रिफ़्रेश हो। तो यहाँ पर इसको हटाकर कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर मैं लिख दूँगा पेज फर्स्ट स्टार्टेड। इसमें हमारे पास एक कंडीशन होती है if is post back.
एल्स। तो बेसिकली हम मैं कह ये रहा हूँ कि अगर पेज पहली दफ़ा स्टार्ट हुआ हो तो ये कह दे पेज फर्स्ट स्टार्टेड, अगर पोस्ट बैक हुआ हो तब ये कुछ और करे। तो पोस्ट बैक इस चीज़ को कहा जाता है। तो जब सबमिट बटन दबाया जाएगा तो जाहिर सी बात है सबमिट क्लिक जो है ये रिक्वेस्ट आएगी इस आ, सर्वर के पास। अब जो सर्वर होता है ना वो डेटा सबमिटेड कंसोल में लिखने के बाद रीडायरेक्ट करेगा वापस इस विथ मास्टर वाले पेज पे। तो ये पेज लोड इवेंट जो है ना वो दोबारा चलेगा, यानी ये क्लिक का इवेंट चलने के बाद पेज जो है ना वो रिफ्रेश होगा और रिफ्रेश होके वापस वो विथ मास्टर पेज को लोड करेगा। जब वो दोबारा लोड करेगा ना तो वापस ये इवेंट चलेगा, लेकिन इस दफ़ा ना उसको पता होगा कि ये पोस्ट बैक कर रहा है, यानी ये किसी क्लिक या किसी इवेंट की वजह से पेज लोड कर रहा है। ओरिजिनली जो है ना वो पेज लोड नहीं हो रहा, यानी पेज पहली दफ़ा लोड नहीं हो रहा बल्कि किसी क्लिक या किसी इवेंट की वजह से ये दोबारा पेज लोड हुआ है। तो हम ये ये डिटेक्ट कर रहे हैं कि कहीं ये पोस्ट बैक तो नहीं है। अगर ये पोस्ट बैक है तो लिख दो पोस्ट बैक इवेंट, और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, एफ नेम को, एफ नेम के टेक्स्ट को ब्लैंक कर सकते हैं और लास्ट एल नेम टेक्स्ट को भी ब्लैंक कर सकते हैं। अब इसको अगर मैं चलाऊंगा तो पहले कंसोल को खोल लेता हूँ। तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है पेज फर्स्ट स्टार्टेड। अब जब मैं कोई नाम यहाँ पर लिखूंगा, सबमिट करूँगा, तो अब लिखा हुआ आ रहा है डेटा सबमिटेड, एक तो लिखा हुआ आ रहा है और लिखा हुआ आ रहा है पोस्ट बैक इवेंट, यानी पोस्ट बैक हुआ उसके बाद डेटा जो है वो सबमिट हुआ। और ये दोनों जो है वो ब्लैंक हो चुके हैं क्योंकि मैंने सबमिटेड वाले में ये लिखा था। अब अगर मैं कोई और नाम लिखकर फिर इसे सबमिट कर देता हूँ तो यहाँ पर मुझे इसलिए नहीं दिख रहा है यहाँ पर टू लिखा हुआ, क्योंकि पेज जब रिफ़्रेश हुआ तो पुराना जो कंसोल में जो भी लिखा हुआ था वो चला गया, इस वजह से मुझे यहाँ पर कुछ लिखा हुआ नज़र नहीं आ रहा। लेकिन अगर मैं काउंट करना चाहता हूँ कि हर दफ़ा पोस्ट बैक इवेंट काउंट हो, तो फिर मुझे कोई ऐसी चीज़ चाहिए, कोई ऐसी रिसोर्स जो कि रिफ्रेश करने पे यानी पोस्ट बैक करने पे जो इंफॉर्मेशन नहीं जाए, तो मुझे ऐसा कोई वेरिएबल टाइप का चाहिए होगा, तो वो हमारे पास होता है व्यू स्टेट की सूरत में। तो व्यू स्टेट एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप डेटा को रिटेन कर सकते हो, यानी आपका पेज रिफ्रेश होगा लेकिन आपका डेटा नहीं जाता। वो किस तरीके से बनता है, ये जो सबमिट होता है यहाँ पर एल्स में, यानी जब पहल, पहली दफ़ा जब पेज चलता है तो यहाँ पर मैं एक व्यू स्टेट बनाऊंगा। उसका तरीका ये होता है कि इस, इस तरीके से ब्रैकेट में व्यू स्टेट को कोई नाम दे दिया जाता है, जैसे मैं इसको नाम दे दूं काउंट का, उसके बाद इक्वल करके मैं इसमें कोई भी वैल्यू डाल सकता हूँ, यानी मैं इसमें लिस्ट डाल सकता हूँ, एरे डाल सकता हूँ, स्ट्रिंग डाल सकता हूँ, कुछ भी। तो मैं इसमें डाल देता हूँ फिलहाल सिंपल ज़ीरो। अब क्या होगा, जब पेज दूसरी दफ़ा चलेगा यानी पेज रिफ्रेश होगा या मैं सबमिट का बटन दबाऊंगा तो पोस्ट बैक होगा, तो उस सूरत में मैं इस व्यू स्टेट को इक्वल कर दूंगा व्यू स्टेट प्लस वन के। ये मैंने इंट इसलिए लिखा है क्योंकि इसे बताना पड़ता है कि ये जो व्यू स्टेट है ना, ये एक इंटीजर है, तो इसे टाइप कास्टिंग कहते हैं, तो इसको बताना पड़ता है क्योंकि प्लस वन वरना करने नहीं देता। अब इस व्यू स्टेट काउंट को ना मैं यूज़ करूँगा यहाँ पर, इससे होगा क्या, अच्छा अब जो होगा हमारे पास, मैं कोई चीज़ यहाँ पर लिखूँगा, सबमिट करूँगा तो लिखा हुआ आ रहा है पोस्ट बैक इवेंट ज़ीरो। दूसरा कुछ सबमिट करूँगा तो अब ये वन हो गया, और इसी तरीके से मैं सबमिट करता रहूँगा तो ये नंबर बढ़ता जाएगा, यानी पेज रिफ्रेश हो रहा है लेकिन उसके बावजूद ये अपनी ये इस इंफॉर्मेशन को, इस नंबर को रिटेन कर रहा है। तो ये सिर्फ नंबर नहीं बल्कि पूरी पूरी लिस्ट को भी रिटेन कर सकता है। तो व्यू स्टेट में ये सलाहियत होती है। तो मैं ये व्यू स्टेट अनलिमिटेड बना सकता हूँ, सिर्फ मुझे नाम चेंज करना है। ये व्यू स्टेट, जैसे ये व्यू स्टेट काउंट बना हुआ है तो मैं इसको कर सकता हूँ व्यू स्टेट हेलो, तो ये एक नया व्यू स्टेट बन जाएगा। ऐसे मैं अनलिमिटेड वेरिएबल्स बना सकता हूँ इस व्यू स्टेट के। अब कुछ और बनाते हैं, तो इस पेज को मैं फ़िलहाल बंद कर रहा हूँ और थोड़ा सा और कुछ बनाकर देखेंगे विदाउट मास्टर वाले पेज में, बल्कि पहले मार्कअप में ही हम कुछ बनाते हैं। इस बॉडी में एक A S P bullet list बनाते हैं। इसको मैं मुझे करना पड़ेगा runat server और इसको I D देनी पड़ेगी ड्रॉपी आईडी दे देते हैं इसको। अब जैसे कि अगर मुझे नहीं पता कि इस बुलेट लिस्ट में बेसिकली आता क्या है, तो मैं ये एंगल ब्रैकेट खोलूँगा और वो मुझे शो कर रहा है। अब इसमें मैं आइटम वन, आइटम टू इस तरीके से आइटम्स ऐड कर सकता हूँ और एक बटन मैं रख सकता हूँ यहाँ पर, ऐड बटन क्लिक। अब इस ऐड बटन क्लिक में मैं उस लिस्ट को एक्सेस कर सकता हूँ जिसका मैंने नाम रखा था ड्रॉपी, और इसमें मेरे पास एक आ, एक प्रॉपर्टी आ रही होगी आइटम्स डॉट ऐड। तो ये चीज़ ना मैं नॉर्मल लिस्ट के साथ नहीं कर सकता था ये, क्योंकि आ, मेरे पास मैंने ऐड की थी बुलेटेड लिस्ट जो कि ए एस पी का एक अपना कंट्रोल है, ए एस पी का कंट्रोल है, तो उसमें मेरे पास इस तरीके की प्रॉपर्टीज़ आ जाती हैं। तो इसमें मैं आइटम का नाम लिख सकता हूँ जो कि मैं उठाऊँगा टेक्स्ट बॉक्स से। मैंने यहाँ पर शायद टेक्स्ट बॉक्स ऐड नहीं किया है, तो एक टेक्स्ट बॉक्स ले आऊँगा जिसका नाम टेक्स्ट बॉक्स वन ही रहने देते हैं, text box one dot text. तो इससे क्या होगा, ऐड बटन करने पे ड्रॉपी में एक नया आइटम आ जाएगा जिस जो कि टेक्स्ट बॉक्स वन में लिखा हुआ होगा। अच्छा, अब इसे रन करके देखते हैं, लेकिन मैंने जो है ना फॉर्म का टैग जल्दी जल्दी में हटा दिया है, जबकि फॉर्म का टैग ज़रूरी है यहाँ पर आ, इसको चलाने के लिए, इन server controls को चलाने के लिए, क्योंकि server controls जो होते हैं ना वो पोस्ट बैक करते हैं और पोस्ट बैक के लिए फॉर्म ज़रूरी होता है। तो इसमें runat server ऐसा लगाना भी इसमें ज़रूरी है। तो अब इसको हम चलाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कोई कोई भी चीज़ लिख सकता हूँ, ऐड दबाऊँगा इस एक्शन को भी हटा देंगे, सिर्फ ये फॉर्म और runat server हमें चाहिए। तो अब अगर मैं इसमें कोई आइटम लिखता हूँ और ऐड दबाता हूँ तो वो आइटम ऐड हो जाएगा और इतनी आसानी से मैं न्यू आइटम्स को ऐड कर सकता हूँ। अब अगर मुझे इस आ, इस बटन में कोई जावास्क्रिप्ट का इवेंट भी लगाना हो तो उसके लिए भी मेरे पास एक ऑप्शन होता है जो कि होता है ऑन क्लाइंट क्लिक। इसमें मैं लिख सकता हूँ ए बी सी और यहाँ पर स्क्रिप्ट का टैग जिसमें फंक्शन बना सकता हूँ ए बी सी जो कि अलर्ट करेगा जे एस। कोई नया आइटम ऐड करता हूँ तो पहले जे एस दिखा रहा है और उसके बाद जो सी शार्प का इवेंट था उसके थ्रू ये आइटम ऐड हो गया है। कोई नया आइटम ऐड करूँगा तो ये पहले जे एस दिखाएगा, उसके बाद उस नए आइटम को ऐड करेगा। तो इस तरीके से हम सी शार्प और जावास्क्रिप्ट दोनों के इवेंट लगा सकते हैं इस इस सर्वर साइड कंट्रोल में। अगर आ, हमारे पास नॉर्मल बटन होता, नॉर्मल जो बटन है उसमें ऑन क्लिक से जावास्क्रिप्ट चल रहा है, जबकि इसमें ऑन सर्वर क्लिक से सी शार्प वाला इवेंट चल रहा है। एक फाइनल चीज़ जो मैं बताना चाहूँगा कि आप प्रोजेक्ट में जाकर यहाँ पर होता है मैनेज न्यूगेट पैकेजेस, यहाँ पर आप इजीली बूटस्ट्रैप और जे क्यूरी को अपडेट कर सकते हो। जे क्यूरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन बूटस्ट्रैप को अपडेट करने की हमें ज़रूरत पड़ती है, तो इसमें लेटेस्ट वर्जन दिया हुआ होता है। लेकिन अगर आप ये करोगे तो इसका जो <clears throat> जो खुद से A S P dot net ने बना के दिया था नैप बार और फुटर, वो बिगड़ जाता है, तो उसमें मसले आ जाते हैं। तो अगर आप उसका नैप बार हटा के अपना नैप बार लगा रहे हो बूटस्ट्रैप फोर का, तो फिर आप इसे अपग्रेड यहाँ से कर सकते हो।
अब मैं क्या कर सकता हूँ कि तो अब क्योंकि मेरा जो नेप बार है वो ख़राब हो चुका होगा, तो मैं उस नेप बार को रिप्लेस कर सकता हूँ, यानी कि मास्टर पेज में इस वाले लेआउट को। यहाँ पर मुझे ये कोलैप्स करने का नहीं दे रहा क्योंकि सही से लोड नहीं हुआ है, अब हो गया। तो मैं इसकी जगह रिप्लेस कर सकता हूँ नए नेप बार को। लेकिन इसमें इस बात का ख़ास ध्यान रखना होता है, अभी भी ये ये चीज़ सामने आ गई कि इसमें ये फॉर्म है, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। इसकी वजह से हमारा पेज सही लोड नहीं हो पाता, क्योंकि ये जो ए एस पी के पेजेस चल रहे होते हैं ना, ये ऑलरेडी एक फॉर्म के अंदर चल रहे होते हैं, यानी बॉडी में जितना कंटेंट है ना वो फॉर्म के अंदर ही है। तो एक उसूल होता है कि फॉर्म के अंदर हम फॉर्म को इनिशियलाइज नहीं कर सकते। तो इस तरह का नेप बार अगर आपने उठाया जिसमें फॉर्म है, आपको इसको किसी डिफ से रिप्लेस करना होगा या इस तरह की कोई चीज़ करनी होगी, क्योंकि फॉर्म के अंदर फॉर्म तो नहीं हो सकता। और क्योंकि नेप बार नया है तो मुझे इसमें लिंक्स भी दोबारा से सेट करनी पड़ेंगी। तो मेरे पास ये जो होम की लिंक है इसमें मुझे सेट करना होगा कंट्रोल स्पेस दबाकर। तो ये जो पूरा लिस्ट आइटम है, हमें लिंक्स को कॉपी करने के लिए इसको पूरा कॉपी करना पड़ेगा। तो अब इसे चला कर देखते हैं। सब सब में होम लिखा हुआ है, इसको अबाउट और कॉन्टैक्ट कर दिया जाए। वैसे मुझे बार बार बंद बंद नहीं करना चाहिए, इसको रिफ़्रेश करने से ये सारी चीज़ें अपडेट हो जाती हैं और वो ज़्यादा फास्ट होता है। तो ये हमारे पास नेप बार आ गया जिसमें अबाउट और कॉन्टैक्ट वगैरह बिल्कुल सही काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आ रहा है ये वाला मसला। तो ये वही मसला है कि वो वेब फॉर्म के वेब फॉर्म में जा रहा है। तो ये मसला इसी तरीके से हल होता है कि आप यहाँ पर runat server लगाओ सबके साथ और शुरू में लगा दो रूट एलिमेंट, तो कभी भी वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। यानी पहले रूट पे आओ, उसके बाद वेब फॉर्म में जाओ, उसके बाद बाकी।
अब हमारे पास ये जो आ रहा है, अब कभी भी ये गलती नहीं होगी कि <clears throat> कोई लिंक दबाने पर वो दो दफ़ा वो वेब फॉर्म लिख दे, या ऐसी कोई गलती अब नहीं होगी। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, और आ, उम्मीद है कि इससे आपके सारे बेसिक्स कवर हो चुके होंगे और एक आइडिया हो गया होगा कि किस तरीके से ए एस पी काम करती है और किस किस तरीक़ों से हमारी हेल्प कर सकती है। आगे की वीडियोस में भी बहुत इंटरेस्टिंग कंटेंट आने वाला है। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही।
तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। See you next time.